26 जनवरी जैसे महत्वपूर्ण दिवस में जब परेड निकल रही हो और देश के राष्ट्रपति उस परेड को सलामी दे रहे हो, उस समय आप लोगों के सामने जिन महान विभूतियों के बारे में चर्चा की जाती है, जिन पुरस्कारों के बारे में चर्चा की जाती है, उन पुरस्कारों को क्या कहा जाता है? पद्म पुरस्कार। ये पुरस्कार हमेशा गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर उनके नाम को आयोजित किया जाता है और बाद में सम्मेलन समारोह के द्वारा इन सभी को पुरस्कृत किया जाता है। तो सवाल उठता है कि क्या है ये पद्म पुरस्कार और क्या है इनकी उपयोगिता? तो आइए आज हम लोग जानते हैं कि पद्म पुरस्कार की उपयोगिता क्या होती है। सबसे पहली बात तो ये, इन पुरस्कारों को तीन पुरस्कार तीन कैटेगरी में बांटा गया है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। सबसे बड़ा पुरस्कार इन तीनों में padma vibhushan, उसके बाद आता है padma bhushan और सबसे बाद आता है padma shri. बाद कहना जरूर है, लेकिन ये तीनों ही पुरस्कार अपने आप में अद्वितीय और असाधारण योग्यता को प्रदर्शित करते हैं। वास्तव में ये पुरस्कार किन किन क्षेत्रों में दिए जाते हैं तो आपके सामने लिखे हैं क्षेत्र, जैसे art, social work, public affairs, science and engineering, trade and industry, medicine, literature and education, civil services, sport and others. यानी कि विशेष प्रकार के विभिन्न प्रकार के क्षेत्रों में असाधारण प्रतिभा का प्रदर्शन करने के लिए असाधारण सहयोग को और देश के मान को बढ़ाने वाले लोगों को ये पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। ये सब सिविल अवार्ड्स हैं, यानी नागरिकों को दिए जाने वाले पुरस्कार हैं। अब आप लोग देख लीजिए वर्ष 2023 में कितने लोगों को इन पद्म पुरस्कारों से सम्मानित किया गया, तो ध्यान रखिएगा 106 यानी 106 लोगों को पद्म पुरस्कार से क्या किया गया, सम्मानित। और अगर बात करते हैं इनमें से padma vibhushan, padma bhushan और padma shri से कितने लोग सम्मानित हैं, तो padma vibhushan से 6 लोग, padma bhushan से 9 लोग और padma shri से 91 लोगों को सम्मानित किया गया। और महत्वपूर्ण बात क्या है, महिलाओं की संख्या कितनी है, 19। यह भी याद रखिएगा, इसका मतलब है महिलाएं भी कंधे से कंधा मिलाकर के चल रही हैं और विश्व में भारत का नाम रोशन कर रही हैं। अब इसमें पी एन आर आई जिसको नॉन रेजिडेंट इंडियन कहते हैं, P I O person of Indian origin और ओ सी आई कैटेगरी जिसको ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया कहा जाता था, जो कि अब समाप्त कर दिया सरकार ने, उस कैटेगरी से 2 लोग और पोर्थुमसली यानी मरणोपरांत 7 लोगों को दिया गया। अब बात आती है कि इनकी शुरुआत कब से हुई, तो याद रखिएगा 1954 से इन पद्म पुरस्कारों को देना शुरू किया गया। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, 1978 में और 1979 में जब हमारे देश में मोरारजी देसाई जी की सरकार थी, तब हमारे देश के उन प्रधानमंत्री ने इन पुरस्कारों को औचित्य विहीन करार दिया था और इन पुरस्कारों को उस साल नहीं दिया गया। इसके साथ में 1993 से 1997 तक जब मध्य प्रदेश के हाईकोर्ट ने इन पर रोक लगा दी थी, तब इन पुरस्कारों को दी-, नहीं दिया गया। बाकी हर वर्ष इन पुरस्कारों को दिया जाता है। अब हम सबसे पहले बात करते हैं padma vibhushan. आप लोग देख रहे होंगे कमल की पंखुड़ियां, जिसमें देवनागरी लिपि में ऊपर लिखा है पद्म और नीचे लिखा है विभूषण। इस पुरस्कार को 325 लोगों को आज तक दिया जा चुका है, जिसमें से 19 लोगों को मरणोपरांत दिया गया और 21 ऐसे गैर भारतीय नागरिक हैं जिन्हें यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
वर्ष 2023 में इन छह महान विभूतियों को इन पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जिसमें डॉक्टर दिलीप महालनोबिस इनको मरणोपरांत दिया गया, बालकृष्ण जोशी मरणोपरांत दिया गया, मुलायम सिंह यादव मरणोपरांत, उस्ताद जाकिर हुसैन, एम एस कृष्णा और श्रीनिवास वर्धन, इन सब लोगों को जीवित रहते हुए, यानी कि तीन लोगों को मरणोपरांत पुरस्कार दिया गया और तीन लोगों को जीवित रहते हुए पुरस्कार मिला है। ये सारे लोग और उनके स्पेशलाइजेशन क्या है, जैसे अगर हम बालकृष्ण जोशी जी की बात करें तो ये गुजरात से संबंधित है। अगर हम दिलीप महालनोबिस की बात करें तो इन्होंने ओआरएस के लिए काम किया था और ये वेस्ट बंगाल से संबंधित है। मुलायम सिंह यादव जी पब्लिक अफेयर्स एक अच्छे नेता की छवि थी और उत्तर प्रदेश से संबंधित है। जाकिर हुसैन कला के क्षेत्र में तबला वादक हैं और ये महाराष्ट्र से संबंधित हैं। एम कृष्णा पब्लिक अफेयर्स से संबंधित है, कर्नाटक से संबंधित है। और श्रीनिवास वर्धन की बात करते हैं तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी संबंधित है और ये यूएसए से संबंधित हैं। अब सवाल उठता है पद्म भूषण की, तो आप लोग देख सकते हैं कमल की पत्तियां, ऊपर पद्म और नीचे भूषण लिखा है। आज तक 1306 लोगों को दिया गया, अलग अलग क्षेत्रों में किन किन क्षेत्रों में कितने लोगों को पुरस्कार दिया गया, आपके सामने ये पूरी टेबल इसीलिए रखी गई है। और वर्ष 2023 में 9 लोगों को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जिसमें से बहुत सारे लोग फेमस हैं और आप सभी लोगों ने नाम सुना होगा सुधा मूर्ति जी। जी हाँ, आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं। अगर सुधा मूर्ति जी का नाम आए और अगर इंफोसिस का नाम ना आए तो ऐसा कैसे हो सकता है। इंफोसिस के निर्माता, इंफोसिस के फाउंडर, जिनके जीवन का आधार रखने वाली सुधा मूर्ति जी हैं, ऐसी सुधा मूर्ति जी को सोशल वर्क के लिए कर्नाटक के राज्य से इनको ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अपने आप में इनका योगदान भी अतुलनीय है, अद्वितीय है और ऐसा पुरस्कार इनको सम्मानित किया गया। अब हम बात करते हैं पद्मश्री की, तो उसी तरीके से कमल की पंखुड़ियों के बीच में ऊपर पद्म और नीचे श्री से सम्मानित वर्ष 2023 में 91 लोगों को यह पुरस्कार दिया गया, जिनमें से सबसे ज्यादा चर्चा का विषय जिनको रहा वो है रवीना टंडन जी। आपने देखा होगा कला के क्षेत्र में रवीना टंडन एक अभिनेत्री हैं और इन्होंने अपने अभिनय से भारत का मान बढ़ाया और इसके कारण इनको ये पुरस्कार दिया गया। इसी तरीके से और महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमसे जुड़े रहिए। हम हैं Result Guru. धन्यवाद।